अबे रुक अबा नई यार कि डर चला रहा है अबा पुलिस ट्रांसफर्मर रेंड यार अबे ये तो हड़ी पसली तोड़ देगा अबा छोड़ जा पुलिस ट्रांसफर्मर ठेजी तो ऐसे कम तैसे यो तो गुड डे यारो यारो तुम लोगों को अब मैं क्या ही बता हूँ अपना बुरा हाल वो वो अपना मिलीटरी बेस है तुम लोग तो जानती हो तुम लोगों को मालम है आज क्या हुआ उसमें आज सही मिलीटरी बेस मेरा है अब पता नहीं मेरा क्या होगा यार सारे के सारे मिलीटरी बेस तो इस डैमונ ने हडप लए यारो मैं तुम लोगों को दिखा के लाता हूँ तुम लोग तो जानते हयो डैम unlikely ने अपनी मिलीटरी बेस को भगा दिया और मालम है उसने अपनी मिलीटरी बालों को रख लिया इस मिलीटरी बेस में बस यार बस बोच हो गया उस डëमोऊन की डाड़ागरी ससरा देखो मिलीटर बेस हो की पुंगी बजाई पर इस ना मेरे मिलीटर बेस पर कभज़खी आये और मैं उसके allow को नहीं करूँगा आ रहा हूँ डेमोन में आ तैरी पूंगी बेजाने आ रहा हूँ यारो यहीं सेG रास्ता उस डेमोन के मिलीटर बेश का अभे मोटे हैं निकाल इड़र से अभे ये पॉलिस माले उसके बोडीगाड है उस डेमोन को अबे ये ये तो पिछली बार आइस्क्रीम मेन के साथ आय ता ये तो आइस्क्रीम मेन का दोस्ते क्या बात है फिर चा आइस्क्रीम मेन तो ना आ रहा है निकल जाए डर से सतरा है धिक जाई ये मत आज के बाद ना तू और ना तेरा वो आइस्क्रीम मेन निकल या ते सतरा हा यारो ये तब छोड़ो हम लोगों को अभी डेमोन पर कॉंसेंटरेट करना चाहिए अब ये डेमोन तेरको मैं छोड़ूंगा नहीं एक बार मिल तो तू ये देखो यारो ये उस डेमोन का मिलीटर बेस आज तो इसकी दजिया उड़नी पक्की है तो चलो यारो मेरे पातना बम है और कुछ गन है वाह क्या बम गन वाह मसत यार और ये देखो यार ये इलेक्ट्रोनिक गन है कता ही एक बार में इंसर्ण की पुंगी बजा देती है ये देखो कता ही कपड़े कहां के मालम भी नहीं चलता है अब है हेलिकॉप्टर तेरी तो मुझे यारो बस बाइस हेलिकॉप्टर ही बहुत बेकार लगते हैं पता नहीं कहां कहां से आते रहते हैं वैसे कभी नहीं मिलेंगे लेकिन जैसी लडाई होगी ना तो एक दम से अचानक से आजाएंगे और ऊपर से बरसात करने लगेंगे इस्ती गुसा आती है यार क्या ही बताओ इन लोगों की यारों यह सब छोड़ो लेकिन डैमोन अभी तक नहीं आया हो ना और मेरे से डरके भाग गया आखिरकार यार अपन लोग जीती गए जब डैमोन आया ही नहीं तो मतलब यह मिलीटर बेस मेरा पर यहां पर सोल्जर बहते हैं इन लोगों से कैसे बचू मैं इस यह टैंक अरे रे इसको देखके तो यारों डर लगता है सही बता रहा हूं यह टैंक बहुत बेकार है एक रोकिट लोंचर आता है और कता ही श्वाहा करके चला जाता है यारो इतनी तो पक्किये की डैमोन नहीं आया लेकिन लेकिन यह क्या है अब यह के चीज़ बना दी काम है और यहारो यह पुलिस ट्रांस्वारमर को न उस डैमोन ने बना अब श्यार यह तो डैमों से जाड़ा पावरफुल है इससे तो हमें बच़के किसी भी तरह से जा नहीं होगा पर यहां पर तो इतने सारे रोबोट तो यहलिकॉप्टर और पता नहीं कितने सारे सोल्जर है में इन सब से बचके जाओं तो जाओं कैसे है मैं जैसी पीछे मुड़ रहा हूं एक दम से गोली चला दे रहे और पीछे पीछे टैंक भी आ रहा है अरे रहे मैं तो गया पक्का गया यार डेमोन से पंगा ले नहीं आमार ले तुमीर को नेकल फूकर जासाता रहे यारों अब अब सिर्फ एक ही रास्ता है टिप्संण हम लोगों को pome quá सकता है dramon Só तेपसं किया है जो पीरो टेपसं सार हमारी मजद कीजिए और उसकी पुलिस ट्रांसफोर्मर कार भी अमारा पहुत नुक्सान कर चुकी है अबे टिप्सन कुछ कर अबे टिप्सन टू है न मुझे वो पुलिश ट्रांसफोर्मर कार अगर दिलबा सकता है न तो दिलबा दे फिर तो मैं कता ही समाल लूँगा सब कुछ पीडो टू एक काम कर टू उसको सिनमा होल की बिल्डिंग में लेके आ यारो टिप्सन ने हम लोगों को बताया है कि अगर कि अगर मैं उस डैमोन की पुलिश ट्रांसफोर्मर कार को सिनमा होल की बिल्डिंग में लेके आऊं तो टिप्सन न उसको अनलोक कर देगा और हम लोग उसमें बैठ भी सकते हैं फिर तो कता ही मस्त होगा यार लेकिन ये ख के चलेंगे हम लोग सिनमा होल की बिल्डिंग में एक बार वो बस सिनमा होल की बिल्डिंग में पहुंच जाए फिर तो कता ही मजह मजह आ जाएंगे हम लोग उसको ड्राइब कर सकेंगे यार अब यार बस बहुत हो गया ना वो डैमोन आ रहा है ना वो पुलिश जाओ इडर से और को यह इस एरोप्लेन को भी पोड़ो और तू भी इसकी तो एसे कम तर्सी निकाल इडर से अब यार यह सोलजर भापिट से किडर से चले जाओ इडर से बने तुम लोगों को मैं छोड़ूंगा नाई चले जाओ इडर से यार मेर को माल डाला इसने तो कता यार मेरी गंवा सोग बहुत ते हो रोकी निकलता है निकल जाओ पर निकल जाओ दर से आखिरकार यह भी गया पर यारो मेर को अभी भी एक बात समझ में नहीं आ रही है ना इत्ती देर में अभी तक बो डेमों आया है और ना पुलिस की ट्रांस मचा रहे हैं हम लोग भी चलते हैं लेकिन एक बार यार इन लोगों को मज़ा चखाना पड़ेगा रेंडो यार बेपालत में क्यों चुल करें किसी से हम लोग चलते हैं कता ही चलते हैं लेकिन उससे पहले यह एरो प्लेन यह जो भी इना इसको जरूर फोड़ूँगा अब सब काम सेठ वह गया अब चलते हैं यहां से 17 के पास चलेंगे हैं यह तो है अभी भी यह ओरे रहे यह तो यह तो टैंक भी अधर है अरे रहे मुझे लगा यह दोनुझा चले गए हैं लेकिन यह तो यही पर हैं यारो है यहां पर तो अच्छा ही हुआ अब हम इन डोनों को ना अन्लोक करेंगे इस पुलिस ट्रांसफोर्मर को तो जरूर करेंगे इसलिए न सबसे पहले हम लोगों को यहां से निकलना होगा सिनमा होल की बिल्डिंग के लिए और गाली बाले रोक रोक वे अब मुझे लिफ्ट कदाल यहां से जल्दी से भाग लेते भंणें जोीना वहतना हुआ कए काम करते हैं फटा फट से भागते हैं और क्या करते हैं यार मेरे एक बार सिनमा होल की बिल्डिंग में मेरे साथ चले फिर तो सब कुछ ठीक हो जाएगा यारों कुछ भी हो हम लोगों ने बहुत साधी गिरीन ट्रांस्फोर्मर और भी बहुत साधी कारे चलाई हैं लेकिन यह पुलिस ट्रांस्फोर्मर कार नहीं चलाई हैं आज तक तो हम को जल्दी से जाना पड़ेगा और सिनमा होल की बिल्डिंग में चलते हैं और वहां पर टिपसन है इस कार को अनलोग कर देगा और जब जी अनलोग हो जाएगी तब देखते हैं क्या होता है हम लोग इसको वाकई में चला पाएंगे या फिर नहीं चला पाएंगे ठीक है सिन्मा ओल की बिल्दिंग में लेकिन ये लोग मयर को जाने भी तो न दे रहे हैं एक तो इस्ती पावर से मेर पर हमला कर रहे हैं अगर ये पुलिस बाली न होते न तो मैं चले जाता और वो तेंक को तेंक को जल्दी से बनना जी आगे थीजिए प्लिष ड्रांस्वर्मर, वैसे यह green ट्रांस्वर्मर नहींач कोई सभी ट्रांस्वर्मर हो तो बाइस्टाउन में कित्ते सारे ट्रांस्फोर्मर रोबोट आ चुके हैं मेरे को तो मालम भी नहीं है अब आकिर कार यारो हम लोग सिनमा होल की बिल्डिंग के बाहर आई चुके हैं अब अंडर चलते हैं फटा फट से आजा अब आजा ततरे आजा तेरे को चोड़ूँगा तोड़ी ना आजा अंडर आजा अंडर यारो आकिर कार हम लोग सिनमा होल की बिल्डिंग के अंदर आई गए पर ये ट्रांस्फोर्मर कहा रह गया अब तेरी तो निकल लिडर ते जिसको आना था वो तो आया नहीं है लगता है भार है अबugen तुँ भार का एक लिए खड़ा है अंदर आभे जब तक ये अंदर नहीं आएगा जब तक मैं अपना काम कैसे करूंगा यारो बस एक वार इसको थोड़ा और अंदर अब अब स यारो बस एक बम मारना और इसकी चाभी निकाल लेनी है निकाली डरत यारो फटा फटते इस पर बैठते हैं यह देखो यार अब मैं इसको ट्रांस्फोर्म करता हूँ और यह ट्रांस्फोर्म हो गई यारो अपनको मिली गई आखिर कार फाइनली यारो यह पुलिस ट्रांस्फोर्मर कार अनलोक होई गई हाह मज़े आगए कुछ भी को और यारो तुम लोग वैसे यह सब छोड़ो मैं तुम लोगों को एक बाट बताता हूँ अगर अगर तुम लोगों ने अभी तक इसका पहला पार्ट अगल नहीं देखा है ना तो तुम करो कुछ मत और संदों यह तुम्हारे सामने कुछ वीडियो आ रही होगी कता ही एक वीडियो आ रही होगी n अ अगर आ रही है न तो इसको किलिक करो अगर तुम उसे करोंगे न तो तुम आप? देखने को मिल जाएगा पहला पार्ट और क्या है तो देखो यार जरूर देखियो ठीक है न तो गुड डे बाई बाई